हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 9 और Note 9 Pro के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके डिस्प्ले कलर्स के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में डिस्प्ले का कलर को चेंज करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। Okay, so first of all क्या करेंगे हम यहाँ पे फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करें, उसके बाद हमें डिस्प्ले पे क्लिक करना है और डिस्प्ले पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को कलर स्कीम पे क्लिक करना है। ओके, कलर स्कीम पे क्लिक करने के बाद देखिए ऊपर में जो आप लोग को फ़ोटो नज़र आती है, ओके, ऊपर में जो हमें फ़ोटो नज़र आती है काफ़ी कलर्ड रहता है उसमें, जिसके माध्यम से हम अपने फ़ोन में कलर को एडजस्ट कर सकते हैं। कुछ कैटेगरी रहती है जैसे कि अभी विविड रिकमेंड करता है ये, हम सैचुरेटेड भी कर सकते हैं, इसको स्टैंडर्ड भी कर सकते हैं। ओके, एंड चाहे तो हम यहाँ पे कलर का टेम्परेचर भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि डिफ़ॉल्ट करना है डिफ़ॉल्ट कर ले, वार्म रखना है, कूल रखना है, कस्टम रखना है। कस्टम में जो भी आप लोग को अच्छा लगता है आप लोग उसको रख सकते हैं। फिलहाल तो मैं कूल यूज़ करूँगा, मुझे कूल ही बेटर लगता है। एंड uh, जो भी आप लोग को विविड कलर चाहिए, सैचुरेटेड चाहिए, स्टैंडर्ड चाहिए, रख सकते, डिपेंड करता है आप लोग के ऊपर। और इस टाइप से हम अपने फ़ोन में डिस्प्ले का कलर को चेंज कर सकते बड़े आराम से। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.